अगर आप चैनल पर न्यूंग को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन को आल पर सेट करना जिससे मेरी आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले तो अभी बज़रे हैं सुबा के आज तो आज हम जा रहे हैं तो कल के व्लोग आपने देख दी होगा तो उसमें मैंने बोला था कि आज बानी जा रहे हैं ठोड़ा दूर का खेट है तो सुबा जा रहे हैं यह तो अगर पार ढमगा है है गाड़ी में नहीं यह तो सब्सक्राइब ठीकशन घिल में तो अभी दिखाता हूं मैं आपको कहां जा रहे हैं तो वहां पर जा रहे है भाजली बाइब से लगबग एक घंट का रास्ता है और मेरे साथ है बहुत बहुत ज़ते उसने पीछ वीचे से तो भी चलते हैं और यह हैं लिंक रोड पार तक जाएंगा मिसी रोड में लिंक रोड में और आज तो मुषम काफी जादा साफ है पर शाम को एकराब हो जाता है हर बार अभी दो बज़े तक साफ रहेगा फिर दो वजे के बार बारी स्टार्ट यहां पर जालिया लगाई गई है बंदरों के लिए क्योंकि अब सीजन स्टार्ट होता है ना जब तो सेव खाने के लिए बंदर आ जाते तो फिर नहीं आते यह जाली लगाई है पर इसे लिकर एंड तक जहां तक इनका खेत होगा गाउं में तो नहीं आते आगे को बंदर जंगल साइड में तो जंगल में जादा बंदर होते है तब जालीय लगानी पड़ती है इदर अब हम पहुंच चुके यहां पर खेत में तो अभी परसोक हमने लगबग हपते पहले का यहां पर गास भी काटा हुआ है तो उसके अगले दिन ही खोदना था हमने ट्रेक्टर से तो उसके बाद कंटिन्यू बारिश हो रही थी दोचा दिन में तो फिर गिल्ला भी था तो आज आए हम तो अब भी जाना पड़ेगा यहां उपर ए घर है वहां पर हमने ट्रीलर रखा हुआ है तो फिर वहां से लाते है और अभी मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ यहां पर क्या मिला म कर इस तो निया उटा है का फिर्था निया आपको निया निया उंकर आत्रशचा एक्षाख़। पीचिए। इसा नसा तो जस लो रहें जसने बनो कर दो कर दो कर दो कर दो Revelation तो आज के लिए इतना ही खोड़ा हमने तो अब आएंगे कल क्यूंकि गिल्ला भी है थोड़ा भोत दंग से खोड़ा नहीं जारा तो कल खोड़ेंगे और आलू कली लगाएंगे गाइस तो भी हम पहुंचुके घर में तो अभी टाइम हो रहा है एक तो अभी करते हैं लेंच और फिर थोड़ी दे रेस्ट करेंगे और फिर चार बज़े के करीब जाएंगे पीछे खेलने क्रिकट और कल शाय से नंखरी जाओंगा अगर कल मैच होगा तो कल जाएंगे समर को तो बता देगे आपको शाम को बता दूंगा मैं तो अभी लेंच करते और फिर रेस्ट करते और मिलते आपको थोड़ी तो फ्रेंड्स अभी हम जा रहे हैं ग्राउंट की तरफ तो चार बजने वाले हैं और मोसम भी खराब हो चुका है अभी तो सूबा देखोगा आप से मोसम भी खराब हो चुका है यहां से दिखाता हमें आपको दर तो पेड़े भी बादिश आएगी है भी लग बग पांच हो जए वापिस कल की तरह ना पड़ेगा दस मिट के लेंगे और फिर वापिस गर नीचे नीरवाई बिलकल भी पाइप लेक्यार अब जारे हैं वापिस घर की तरफ तो अभी टाइम हो रहे है सढ़े साथ होनेवाले तो मोसम भराब हो गया था पहले चार वजे पर उसके बाद उगए दसारल की सी बूंदबा बांदी हुई पर उसके बाद साफ हो गया था तो अब भी चलते हैं और कल देखते हैं क्या होता है कल शाहिद नुन्खरी जाएंगे मेच खिलने भी जा सकते हैं कल सम्मर कोट बाकी बता नहीं जा भी सकते हैं नहीं भी जा सकते हैं कल मोसम तो साफ दिया है वैसे कल पार भी जा सकते हैं मुंदर खेट खोद आलू नहीं लगाए थे हैं हमने